दो महीने पहले इसी दिन 31 जन्वरी को हेमन जी को जेल में डाला गया आज तक आरोप सावित नहीं कर पाए हैं कि किस लिए इतने दिनों तक उन्हें रखा गया है छारखंड जुकेगा नहीं इंडिया जुकेगा नहीं और इंडिया रुकेगा नहीं आज इस मंच पर मंचा सीन आदर निया सभी अभी अमाने निया गण को और खास कर हमारे साथिया आप आज भी पार्टी के नेता कारेकरता गण खास करके सुनीता मैम जी को और यहां उम्रा ये जन सैलाब आप सभी को हूल जोहार है आज ये उम्रा एंस्तिहासिक इस मैदान में सैलाब इस बात की गवाही दे रहा है कि लोग तंत्र को खत्म करने के लिए जिस तरीके से तानाशाद ताकतों ने अपना कदम बढ़ाया है उसको अंद करने के लिए ये संकल्ब सभा यहां पे अमंत्रित हुई है जिसमें आप सभी जन भारत के हर एक देश हर एक प्रांच से आई हुए है आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत बढ़ाई कि आपने हमारी ताकत को इंडिया गडबंदल की ताकत को बढ़ाया है आपके यहां उपस्तित होने से हम सब मंचा सीन जितने पार्टी के कारी करता है पार्टी के वान्य गंड है सभी को ताकत मिलती है क्योंकि हमारी ताकत आप सब यहां भारत की 140 करोड की जनता है जिनका बहुमत जिनका सिम्मत जिनका ताकत हम सभी को मिला है आज भारत में बाबा साहिब जी के सम्विधान के प्राप्ट जितनी भी ग्यारंटियां है उन सभी को NDA सरकार के द्वारा उसे नश्च किया जा रहा है इनकी ग्यारंटियों की ग्यारंटी कौन लेगा जिनोंने एक-एक करके हमारे सम्विधानिक संस्थाओं के सम्विधानिक मुल्यों को तहस नहस किया है जिस धंग से आज बेरोजगारी चरम सीमा पर है जिस धंग से आज महगाई सात्वे आस्पान पर है जिस धंग से पूरे देश में नफरत की आख़े लाई जा रही है जिस धंग से हर एक जाती हर एक वर्ग के अधिकारों की रक्षा के लिए भी यहां कोई नहीं खड़ा हुआ है क्या कोई भी इस देश में बड़ा नेता हो जाए वो सबसे बड़ा नहीं होता है आज भारत की जंदा सबसे बड़ी है अगर कोई दल बहुत अपने आपको शक्तिसाली समझता है लेकिन भारत की 140 करोड की जंदा से जादा शक्तिसाली और ताकतवर नहीं हो सकती है आपकी एक उंगली इस उंगली का इस्तिमाल करिएगा आने वाले आगामी चुनावों में इस उंगली से हमारे गटबंधन इंडिया गटबंधन के लोगों को मजबूती दीजेगा क्योंकि अगर आपको अपना देश बचाना है आपको अपना लोकतंत्र बचाना है आपको अपने हदिकार हग के लिए लड़ना है तो आप लोगों को खास करके अपने इस वोट का चुनाव सही धंग से करना होगा आज 31 मार्च है दो मही में पहले इसी दिन 31 जन्वरी को हेमन जी को जेल में डाला गया दो महीने से जेल में है अर्विन केजरिवाल जी पिछले दस दिनों से जेल में है आज तक आरोप सावित नहीं कर पाए हैं कि किस लिए इतने दिनों तक उन्हें रखा गया है आप जन्ता जनार्दन है आप महा अदालत है आप से जादा ताकतवर कोई नहीं हो सकता है तो आप अपनी मजबूती को अपनी ताकत को आने वाले सब समय में दिखा देना है कि पीछे बैठी यहां इंडिया गटबंधन को इतना मजबूत कीजिएगा कि आपने सामने खड़ी ताना ताकत को यहां से उखाड फेकना है और मेरा यही कहना है यह भूमी यह मैदान की मिट्टी राम जी की राम लीला की कहानी बताती है हम सभी को यह याद रखना है कि श्री राम भगवान जी ने अपने यूद्ध करते समय में भी नीती नियमों और आरदर्शों का पालन किया था और जिस तरीगे से उन्होंने शक्तिशाली होते हुए भी हमेशा धैर एवं शेहनशीलता दिखाई है और जिस तरीगे से उन्होंने ज्यानी होते हुए भी ज्यान पाने की ततपरता दिखाई थी और जिस तरीगे से युद में अपने प्रतिदंद्यों को हरा करके भी उन्हें सम्मान की द्रिष्टी से देखा था आज हमें सब को भगवान श्री राम जी के आदर्शों को सच्छे धंग से समझने की जरूवत है आने वाले दिनों में आप सभी का मजबूती, आप सभी का गटबंधन आप सभी का आशिरवाद हम सब को चाहिए अन्त में सिर्फ मैं इतना कहना चाहूँगी जारखंड जुकेगा नहीं, इंडिया जुकेगा नहीं और इंडिया रुकेगा नहीं मैं अपनी बातों को इस जोस के साथ ये कहना चाहूंगी जैहिंद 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 जोहार अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले